ओम श्यांति हमें बाप समान संपूर निर्विकारी बनना है ब्रह्मा भावा ने अपने संपूर निर्विकारी बनना है ब्रह्मा भावा निर्विकारी बनना भावा निर्विकारी बनना है हो जाएंगे अर्थात एक सेकिन में मन श्यांत अपने आत्मिक स्वरूप में इस्थित अंत में उन्हें एक के सिवाए कुछ भी याद नहीं आएगा और वो ऐसी सहे जिश्थिति में सरीर छोडेंगे जैसे कुछ हुआ ही नहीं यहां थे और माँ हैं बिद्वे कुछ नहीं हुआ केवल एक बाबा की याद में तो अंत में योग युक्तो कर दे छोड़ना ये हम सब के लिए बहुत बड़ी उपलब्धी है हम निर्विकारी बने माया के पांचो विकार और पांचो विकारों के सुक्स्म स्वरूप इन सभी को हमें विजय प्राप्त करना है साथ साथ, प्रकरती के पांचों तत्वों की आकर्शनों से भी मुक्त होना है पांच विकार और पांच तत्वों ये दस विकार तत्वों का सरीर बना हुआ है और सरीर हमें आकर्शित करता है वो विकारों का आधार बनता है, कारण बन जाता है तो इन धसों को हमें विजयille प्राप्त करनी है तो हम निर्विकारी बनने का सुन्दर संकल्प करें और याद रखें जो आत्मसंपूर निर्विकारी हो जाती है इसका इंगलिश सब्ध है族 वाईसलेज हो जाती है उनका बाबा से वैसे कनेक्शन हो जाता है जैसे wireless के द्वारा होता है wireless connection के अधिकारी तो जितने जितने हम wireless बनेंगे निर्विकारी बनेंगे बाबा से हमारा connection उतना ही clear रहेगा और बाबा की touching हमें सहज प्राप्त होती रहेगी जो ये सुचते हैं कि बाबा की बाते हमें पता नहीं चलता हम बाबा से पूचते रहते हैं लेकिन touching नहीं होती है हम catch नहीं कर पाते वो check करें हम कितने निर्विकारी हैं हमने माया की सभी स्वरूपों पर कितना विजय प्राप्त की है जब आत्म संपोर्ण निर्विकारी बन जाती है तो उसका चित पूरी तरह निर्मल हो जाता है उसकी भावनाएं दूसरों के लिए संपोर्ण रूप से स्रेष्ट हो जाती है तो हमें निर्विकारी बन कर पूर्णी मा के चंद्रमा की तरह इस संसार में चमक कर संसार के अंदकार को नश्ट करना है निर्विकारी आत्माए ही सच्चे अर्थों में पुज्य आत्माए होंगी इस निर्विकारी स्थिति के आधार से ही किसी की संपोर्ण रूप से पूजा होगी विधी पूर्वक पूजा होगी और ब्रह्मा बाबा ने यही स्थिति प्राप्त की इसलिए आज वो बाप समान है, हमें भी बाप समान बनने के लिए निर्विकारी बनना है, तो आज सारा दिन ये संकल भी रखेंगे। मैं पवित्रता का सुर्य हूं और बाबा से पवित्र केर्णे भी प्राप्त करते रहेंगे। बड़ी सहेज विधी, बड़े सहेज रूप से, कि बाबा से पवित्र केरने मुझ पर पड़ रही है, चलते फिरते हम इस फाउंटेन के नीचे हैं, और जिधर देखते हैं, उधर हमारे पवित्र वाइब्रेशन्स जाते हैं, जिधर देखते हैं, प्रकर्ति को हमारे पवित पवित्र वाइब्रेशन्स की मदद मिलती है, पानी को देखते हैं, उसमें पवित्र वाइब्रेशन्स जाते हैं, पहाडों को देखते हैं, उनको जाते हैं, व्रक्षों को देखते हैं, उनको जाते हैं, इस तरह का आप व्यासम करते रहेंगे, मैं परम पवित्र, पवित्र पवित्रता का सूर्ये, बाबा की पवित्र किर्णों के नीचे, और जिधर भी देखते हैं, उधर ही पवित्र किर्णे फैलती जा रही हैं, पाईए हम सभी पवित्रता का दान दें संपूर्ण प्रकरती को और इसंपूर्ण वायु मंडल को परिवर्तित करने के लिए ओम स् प्टिय।